नमस्कार। त्रिपुरा में आजकल बवाल मचा हुआ है। वहाँ पर टिपरा मोथा पार्टी के प्रमुख प्रद्योत देबबर्मा पर एक टिप्पणी को लेकर लोग वहाँ के सीएम माणिक साहा के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। क्या है पूरा मामला और इसका आने वाले समय में राजनीति पर क्या असर पड़ेगा, ये सब कुछ समझेंगे इस वीडियो में। हमारे साथ राजनीतिक मामलों के जानकार कहिए, वरिष्ठ पत्रकार कहिए, आशीष जी हमारे साथ हैं। सर स्वागत है आपका। सर क्या है मामला, पहले तो समझा दीजिए, उसके बाद से इसका असर क्या होगा, इस पर भी बात करेंगे।
देखिए, मामला पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होते जा रहा है। हम्म। जिस तरह की तस्वीरें त्रिपुरा से आ रही हैं, हम्म। जितने भी ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशंस हैं इंक्लूडिंग प्रद्युत की पार्टी टिपरा मोथा, ये लोग they have hit on the street, सड़क पे बहुत वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट चल रहे हैं। चीफ मिनिस्टर डॉक्टर साहा के पुतले फूके जा रहे हैं, uh, उनसे माफ़ी की अपील की जा रही है कि भाई आपने हमारे ट्राइबल किंग टिपरा मोथा के जो लीडर हैं, जिनका नाम आप ले रहे थे प्रद्युत, उनकी इंसल्ट की। कैसे कि इनका ये आरोप है, ये एलिगेशन है कि 21 तारीख को बीजेपी की एक एग्जीक्यूटिव की बैठक हुई थी, जिसके दौरान ये एलिगेशन है कि चीफ मिनिस्टर ने अपने पार्टी लीडर्स और कार्यकर्ताओं को ये कहा कि भाई प्रद्युत माणिक्य को आप महाराज कह करके रेफर ना करें, जिसको बहुत जिससे बहुत ऑफेंडेड हुआ है वहाँ का ट्राइबल कम्युनिटी, क्योंकि प्रद्युत जो है वो ट्राइबल किंग है, अर्स्टवाइल वहाँ की जो रॉयल्टी है, उसके वो किंग माने जाते हैं, किंग हैं माने क्या जाते हैं, लेकिन उनकी रिस्पेक्ट बहुत है वहाँ पर।
ठीक है,
और इस बार पॉलिटिकली जो उन्होंने अपना असर दिखाया था वो भी देखने को मिला था। तो कुल मिला के मसला ये है कि ट्राइबल्स इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि आपने हमारी कम्युनिटी के, हमारे समुदाय के इतने बड़े रॉयल को, एक किंग को ये कैसे कह दिया कि उनको महाराज कह करके आप एड्रेस ना करें। इसके प्रोटेस्ट में जगह जगह प्रोटेस्ट चल रहे हैं, जगह जगह एफिजीज बर्न करी जा रही हैं चीफ मिनिस्टर की, और अभी तक वो शांत होने को राजी नहीं है जब तक कि इस पे चीफ मिनिस्टर का कोई क्लैरिफिकेशन या किसी तरह का इस पे एक्शन होता हुआ ना देखे। तो मुख्य मुद्दा यही है जिसको लेकर के एक तरह से सड़क पर लोग उतरे हुए।
सर सीएम ये कह रहे हैं कि मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया, जानबूझकर ये हिंसा फैलाने की कोशिश है, जबकि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा है। आपको क्या लगता है सर?
तो ये चीफ मिनिस्टर का एक बयान मैंने देखा था जिसमें उन्होंने ये कहा है, if he has been rightly quoted, कि हमारी पार्टी का इंटरनल मैटर है, बहुत सी बातें होती हैं, इसको बाहर दूसरे तरीके से पेश नहीं करना चाहिए था। और उस रॉयल्टी टिपरा प्रद्युत जी की जो रॉयल्टी है वहाँ की, उनकी मैं बहुत इज्जत करता हूँ और वो मेरी इज्जत अभी भी मेरे मन में उनके प्रति कायम है। लेकिन देखिए, डिस्पाइट that अभी तक प्रोटेस्ट वहाँ पर रुका नहीं है। कई जगह जैसे मैंने आपको बताया कि बुधवार की रात को भी हमने एक रात पहले देखा कि बाकायदा पुतले फूके गए, बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हुए। तो अभी तक उनके इस आर्ग्यूमेंट को लोग मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उनका ऐसा कहना है कि उनके पास इस बात की कॉन्क्रीट जानकारी है कि बैठक के दौरान ऐसा कहा गया।
अब क्योंकि देखिए पॉलिटिकल क्लाउड धीरे धीरे बढ़ रहा है कुछ पॉलिटिकल मोटिव्स भी होते हैं इससे भी हम इनकार नहीं कर सकते कि एक मौका मिल गया तो इतना माहौल बना दो कि राजनीतिक तौर पर उसका कुछ आगे चल के फ़ायदा उठाया जा सके इसको भी हम नेगेट नहीं कर सकते। हावेवर ये भी एक वजह हो सकती है आपने देखा होगा कि वहाँ पर एक बाईपोल होने वाला है जिसको लेकर के प्रद्युत बहुत मुखर तरीके से बीजेपी पर हमला कर रहे हैं। मैंने देखा था कि कुछ दिनों पहले उन्होंने होम मिनिस्टर तक का नाम लिया था शायद प्राइम मिनिस्टर का भी नाम लिया था कि आप हमारी पार्टी को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि उस दौरान एक मौका मिल गया है जिसको लेकर के उनकी पार्टी लेकिन मैं फिर दोहराना चाहूँगा कि ट्राइबल कम्युनिटीज भी जो उनके जो अलग अलग ग्रुप्स हैं चाहे वो महिलाओं के हों चाहे जिस तरह के भी ग्रुप्स हैं वो उतर करके इन आरोपों को लगाते हुए मुख्यमंत्री के खिलाफ बहुत अग्रेसिव प्रोटेस्ट अभी चल रहा है।
सर ऐसे आ, कई नेता हैं जो राजशाही परिवार से आते हैं जैसे कि सिंधिया होंगे दिग्विजय सिंह हो गए या फिर सिंहदेव होंगे। तो कई बार ये लोग खुद को कई बार ये जनता से अपील करते हैं कि आप लोग मुझे महाराज ना कहें मैं तो आपका सेवक हूँ। तो ऐसे में अगर सीएम माणिक साहा ऐसा अगर बयान दे रहे हैं कि उनको आप महाराज ना कहें तो इसमें गलत क्या है?
देखिए ये ये पॉलिटिकल मैंने आपसे कहा ना कि ये आरोप है इसको कंस्ट्रू कर लिया जाता है कि आप पॉलिटिक्स में किसी को हिट करने की कोशिश कर रहे हैं। आ, आपने बिल्कुल सही कहा मुझे याद है कि यूपीए के दौरान में यूपीए की गवर्नमेंट भी जब थी तो बाकायदा मिसेस गांधी या doctor Manmohan Singh prime minister office की तरफ़ से भी इस तरह के सर्कुलर्स आते थे इस तरह के एडवाइजरीज आती थी कि सभी लोग अपने नाम के आगे से राजा महाराजा लगाना बंद कर दें इस तरह के अर्स्टवाइल टाइटल्स का कोई मतलब नहीं है। To be fair to Pradyot आप उनके सोशल मीडिया प्रोफाइल्स देखिए वो कहीं ये नहीं कहते कि मुझे किंग बुलाओ या उन्होंने अपने नाम के आगे लिखा हो कि मैं महाराजा प्रद्युत माणिक्य ऐसा नहीं है। आ, मैंने फिर कहा ना कि ये उनके फॉलोअर्स हैं जिन्होंने जमाने से उस अर्स्टवाइल रॉयल्टी को देखा है। मुझे ऐसा लगता है कि this is more to do with emotional sensitivities जो उन्होंने दशकों से पीढ़ियों से देखा है। आ, दूसरा कोई तरीका होता मेरा ख्याल है अगर इस चीज़ को कन्वे करने का कि भाई रॉयल्टी अब वैसी नहीं है जैसे किसी ज़माने में हुआ करती थी। आ, मुझे लगता है उनको वो इमोशनली ज़्यादा हर्ट हुए हैं कि क्यों एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के आ, आपको एक तो पूरे इंडिया में कितने ट्राइबल किंग्स सुनने को मिलेंगे। मुझे लगता है उसमें वो फक्र लेते होंगे इसलिए वो उनको बात बुरी लग गई है। जो आप कह रहे हैं वो उनको आगे चल के समझाई जा सकती है बात। ना ही उनके वो राजा ऐसा कुछ क्लेम करते हैं। मुझे याद है कि कुछ समय पहले तक वो कांग्रेस में थे और कांग्रेस छोड़ करके उन्होंने अपनी नई पार्टी बनाई।
हाँ।
तो ऐसा नहीं है कि उनको मैंने कभी यहाँ दिल्ली में भी ये देखा कि लोग उनको किंग और या उनकी उस तरह का एटीट्यूड। हावेवर लोग जो सड़क पे उतरे ना मुझे लगता है देखिए ट्राइबल ओबीसी आजकल जात बिरादरी की राजनीति भी तो बहुत होती है ना।
हाँ।
तो उन लोगों को ऐसा लगा होगा उनकी सेंसिबिलिटीज हिट हुई होंगी हर्ट फील किया होगा कि भाई ऐसा क्यों किया कि आप कह रहे हैं कि उनको महाराजा मत बोलो। मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा कुछ है। ये सेंसिबिलिटीज को चोट पहुंची है, जिसकी वजह से वो चाहते हैं कि भाई इस पर क्लैरिफिकेशन आए या मुख्यमंत्री इस पर सफाई दें या माफ़ी मांगे।
हम्म।
उसके बाद शायद ये विवाद थमेगा। दिस जो आप कह रहे हैं ये लार्जर आर्ग्यूमेंट है जिसको लेकर के तमाम सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने पहले भी इंदिरा गांधी ने तो सारे टाइटल्स ही हटा दिए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बावजूद हम राजा दिग्विजय सिंह महाराजा ज्योतिरादित्य सिंधिया जिनका आपने नाम लिया महाराजा कैप्टन अमरिंदर सिंह इधर उधर हर पक्ष में ऐसे लोग हैं।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि प्रद्योत खुद मैं फिर कह रहा हूँ कि आप उनके सोशल मीडिया प्रोफाइल्स चेक करिए उन्होंने अपने नाम के आगे किंग या महाराजा नहीं लगा रखा है।
हम्म।
बट मुझे लगता है कि लोकल ट्राइबल कम्युनिटीज़ को उनकी उनकी जो सेंसिबिलिटीज़ हैं उसको चोट पहुंची होंगी और इस वजह से वो अब विवाद तो हो गया ना सड़क पे तो उतर गए हैं।
हम्म। हम्म।
क्या होना चाहिए राइटियसली क्या हो, नहीं होना चाहिए ये हम और आप स्टूडियो में डिस्कस कर सकते हैं लेकिन मौजूदा हालात जो हैं वो ये हैं।
हम्म। ठीक है। इसका सर असर क्या होगा त्रिपुरा की राजनीति पर? आप कह रहे हैं कि वहाँ पे एक उपचुनाव भी होने हैं और आने वाले कुछ समय बाद तो लोकसभा चुनाव भी होगा।
देखिए ऐसे में क्या होता है कि आपका पार्टी कार्डर और आपके जो वोटर्स होते हैं वो गैल्वेनाइज ज़रूर होते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसका दूसरा पक्ष मैंने आपको अभी बताया कि चंद दिनों से प्रद्युत माणिक्य लगातार कई जगह ये बोल रहे हैं कि उनकी पार्टी को उनको ऐसा शक है कि तोड़ने की कोशिश की जा रही है।
अच्छा।
ऐसा भी बताया गया कि उन्होंने कहा कि मेरे किसी पार्टी मैन ने मुझे फ़ोन किया और बोला कि मुझे मजबूरी में आपकी पार्टी को छोड़ना पड़ेगा आ, क्योंकि ठीक है ये आइडिया जो है टिपरा लैंड का सही है लेकिन घर चलाने के लिए भाई खाना भी चाहिए पैसे भी चाहिए ऐसा जैसा मैंने देखा है मैं, मैं अगर इस तरह के आर्ग्यूमेंट्स हैं तो मुझे लगता है कि ये एक कोशिश होगी क्योंकि उन्होंने टिपरा मोथा ने माफ़ कीजिएगा प्रद्युत ने खुद भी ये कहा कि मैं ये रियलाइज़ करता हूँ कि इस बाईपोल को लड़ने के लिए अकेले हम चैलेंज नहीं कर सकते बीजेपी को।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऑपोजिशन को एक साथ आने की ज़रूरत पड़ेगी।
हम्म।
तो ऐसे में मुझे लगता है कि इनका जो पार्टी कार्डर है इनके जो सपोर्टर्स हैं वो इकट्ठा ज़रूर हो जाएंगे क्योंकि बैठे बिठाए ट्रे में सजा करके मुद्दा दे दिया गया है। तो ऐसे में ये पार्टी टिपरा मोथा जिसने तेरह सीटें हासिल की पिछले असेंबली इलेक्शन में संभव है कि वो ये जानते हुए भी क्योंकि उन्होंने खुद कहा है कि हम अकेले नहीं जीत सकते आ, कम से कम अगर यूनिटी होती है ऑपोजिशन एक साथ आकर के ये बाईपोल लड़ता है तो उसमें इनके हिस्से की परफॉर्मेंस या ये वोट ट्रांसफर कराने में कामयाब हो सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बीजेपी को रोक पाने में सक्सेसफुल होंगे कि नहीं होंगे ये देखना होगा।
ठीक है। ठीक है, तो त्रिपुरा में बवाल मचा हुआ है, क्यों बवाल मचा हुआ है, इसका क्या असर होगा, ये सब कुछ आपने इस वीडियो में समझा।
इस बीच चीफ मिनिस्टर ने जाकर के एक रात पहले कल उनसे मुलाकात भी की है तो कहीं ना कहीं उनको भी एहसास है कि बात अब हाथ से निकलती जा रही है पैसिफाई करने के लिए वो कल मिलने भी गए थे।
हम्म।
हालांकि उन्होंने कहा था कि मुझे पता चला कि उनकी सेहत ठीक नहीं है इसलिए मैं उनसे मिलने गया, लेकिन राजनीति में चीज़ें समझ में आ जाती हैं।
हम्म। ठीक है, तो त्रिपुरा त्रिपुरा में चल रहे इस बवाल के बारे में आपने समझा कि क्या मामला है और इसके क्या असर होंगे। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए ABPLIVE.